साथियो नमस्कार मैं शालिनी वर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ उम्मीद करती हूँ पूरा मेरा लोटस रेखी परिवार सुखी होगा सुरक्षित होगा घरों में होगा आज हम बात करेंगे कि यूनिवर्स हमको कौन से वो साइन देता है जिससे हमको पता चले कि कोई व्यक्ति हमको याद कर रहा है पताओं के तौर पे तो हम बहुत सारी चीज़ें जानते ही हैं पर और भी बहुत सारे सिग्नल्स ऐसे होते हैं छोटे-छोटे सिग्नल्स जो यूनिवर्स हमको दे रहा होता है जबकि कोई व्यक्ति हमको याद करता है और हम उनको समझ नहीं बाते तो आज मैं आपको ऐसे ही कुछ साइन्स बताने वाली हूँ जिससे आप भी समझ पाएं कि कोई व्यक्ति आपका कोई चाहने वाला आपका कोई परिवार का या कोई भी आपका नियर डियर व्यक्ति आपको याद कर रहा है तो पहला साइन होता है ड्रीम्स में दिखना dreams you तो हमको बहुत सारे आते हैं कहते हैं जीवन का आयना होते हैं सपने तो सपनों में अगर आपको कोई विक्ति एक आएक जिसके बारे में आपने दो-चार दिन पहले सोचा भी नहीं है और कुछ विचार भी नहीं किया लेकिन आपको लगातार एक दो दिन से वो सपनों में दिख रहा है या दिख रहे हैं वो लोग तो समझिए वो लोग आपके बारे में सोच रहे हैं या वो विक्ति आपके बारे में सोच रहा है कुछ बातें कर रहा है आपके बारे में या आपसे मिलना चाहता है या कोई भी ऐसी चीज उसके जीवन में आपका महत बढ़ रहा है मतलब वो आपके बारे में दिन रात सोच रहा है वो जो vibrations create हो रही है वो आपके subconscious mind तक भी आ रही है आपके mind को भी ना positive vibrations मिल रही है इसी लिए आप भी dreams में उसको लगातार देख रहे है तो पहला sign होता है उस व्यक्ति को लगातार dreams में देखते जाना दूसरा हमको और क्या sign मिलता है कभी कभी ऐसा हो कि किसी की कोई बात याद आए और अपने आप हम मुस्कुराने लगे काम हम कर रहे हो जबकि हम उस बारे में सोच भी नहीं रहे लेकिन एक एक कोई thought दिमाग में pop-up करे और हमको किसी की कोई बात याद आजाए और अपने आप ही चहरे पर मुस्कुराहाट आजाए तब भी मानिए कि कोई वेक्ति आपको याद कर रहा है क्योंकि कोई वेक्ति अगर हमको लगातार याद कर रहा होता है तो बहुत सारी vibrations, बहुत सारी positive vibrations वो universe में छोड़ रहा होता है तो वो वाली vibrations जब हमारे brain से आकर टकरा रही होती है तो एक आएक हमको अगर अच्छी positive vibrations है तो हमको भी वो चीज़े याद आजाती है और चाहे और अंचाहे हमारे भी चहरे पर मुस्कुराहाट आजाती है कुछ छोटा सा याद करके काम के बीच में अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो जान लीजिए कि कोई व्यक्ति आपको याद कर रहा है इसलिए आपके साथ भी ऐसा हो रहा है और भी बहुत सारे science होते हैं जैसे कि अपने west schedule के बीच में आपको कभी एक एक लगने लगे कि आप उस व्यक्ति से मिलना चाहते हैं या किसी भी तरह उस व्यक्ति के साथ आपको होना चाहिए तो समझ लीजिए वो व्यक्ति आपके बारे में दिन रात सोच रहा है और आपको याद कर रहा है इसलिए वो vibrations वो energy आपके पास आ रही है कि आपके दिमाग में भी ये थौट बार-बार आ रहा है कि मुझे उससे मिलना है, मुझे उसके पास जाना है या मुझे उससे अभी बात करनी है किसी भी तरह अभी मुझे उससे मिलना ही मिलना है तो अगर इतनी positive thoughts अगर एका एक आपके दिमाग में आने लगें तो समझ कर चलिए कि पीछे वाला सामने वाला विक्ति आपको याद कर रहा है अगर आपको एका एक ऐसा लगता है कि जैसे उस विक्ति ने आपको आवाज दी आप अपनी काम में व्यस्त हैं और आपको ऐसा लगे कि किसी ने चुआ या आपको ऐसा लगे कि किसी ने पीछे से मुझे आवाज दी उस विक्ति ने मुझे आवाज दी या उसकी आवाज कानों में सुनाई दे तो यकीन मानिये वह विक्ति आपको आवाज ही दे रहा है तो कि आ खे और बिलो हुआ और यार चाहन में इसलिए उसके बात इसके आवाज की City मोच को और यारी कि सबस्फो अच्छा सा मेसेज जो आप लोगं के लिए एक अच्छे मेमूरी के तौर पे हैं, वो मैसेज एक आएक सामने आज़ा है, आप कोई बुक खोल रहे हैं, उसमें आपने देखा, उसकी दी हुई कोई फैदर या उसका दिया हुआ कोई चीज आपके सामने एक आएक आजाती है, या उसकी दी हुई कोई गिफ्ट एक एक आपके सामने आ जाए, आपने अपनी अल्मेरा खोली और देखा तो और सामानों की पीछे कहीं रखा हुआ है और एक एक वही सामान निकल के सामने आ जाए या आप दोनों को साथ का कोई फोटो हो वो सामने एका एक निकलाए तो भी यकीन मानिये कि आपको वो विक्ति याद कर रहा है जब हमको कोई दिल से याद कर रहा होता है तो यूनिवर्स हमको बहुत सारे सिग्नल्स देता है अगर वास्तब में positive vibrations होती हैं अगर positive विचार हो में तो यूनिवर्स हमको बहुत तरह से बताने की कोशिश करता है कि वो विक्ति आपके लिए ये सोच रहा है और बहुत सारी positive energies हम भी feel करते हैं तो ये होते हैं छोटे-छोटे science और छोटे-छोटे ऐसे symptoms जिनसे कि आप महसूस कर सकते हैं आप जान सकते हैं कि कौन सा विक् हमको याद कर रहा है इस चीज़ से हम जान सकते हैं यूनिवर्स में हर तरह की energies हैं अगर हम उसको समझ पाते हैं यूनिवर्स बहुत प्रयास करता है हमारा जीवन अच्छा बनाने के लिए पर हम यूनिवर्स से कितना receive कर पाते हैं ये हमारे उपर depend करता है तो यूनिवर् सोचें तो ये प्रयास होता है यूनिवर्स का जब कोई सचे दिल से किसी को याद कर रहा होता है उम्मीद करती हूं आप लोग भी इन signals को समझेंगे और आगे से कोई भी अगर आपका अपना याद करेगा तो आप भी उसको पहचान पाएंगे अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए थैंक यू